पहले तीन चेप्टर मैंने आपको पहले बताया था कि बहुत ज्यादा चीजें हैं उनके अंदर जिनको समझने की जुरूरत है और वो हमने बहुत तफसील के साथ उसे कवर किया है अब जो अगला पॉर्शन है जो अगले दस चेप्टर है हमारे यह दर असल दस नॉलिज एरिया हैं जिनको हम डिसकस करेंगे वन नॉलिज एरिया इन वन चेप्र बट इवन बिफोर देट यू आल्सो अंडरस्टैंड के पांच प्रॉसेस ग्रूप भी है और दा स्टैंडर्ड फर प्रॉजेक्ट मैनेजमेंट जो है वो पांच प्रॉसे जिरिया के साथ से डिसकस करती है हमें यह समझना है इससे पेश्टर कि इन दोनों में तालुक क्या है वो तालुक मैंने पिछले लेक्चर के एंड की उपर थोड़ा सा आखरी आदे गेंटे में हमने थोड़ा बहुत उसको डिसकस किया था वहां से मैं बात शुरू करता और उसको हम समझ लें अगर तो फिर हम नॉलिज इरिया वाइस पढ़ें या प्रोसेस ग्रूप वाइस पढ़ें कोई फ़र्ट नहीं पढ़ता क्यूंकि आपको उनका रिष्टा समझा चुका होगा इस बात की अहिए और आप प्रोसेस ग्रूप के हवाले से देखना चाहें तो प्रोसेस ग्रूप हैं नंबर जो है फॉन्टिण इन है जो पी-म आई रिक्मेंट करती हैं और मैं आपको यह बता चुका हूँ कि यह सारी की सारी सारी फॉन्टिण प्रोसेस कोई नहीं होती ह यह प्रोज्द मैंजर और इसकी टीम मिल के फैसला करते हैं कि कौन कौन सी प्रोसेस पर डॉपट करना है और किस कितनी डिटे़ल में फॉल्लो करना है तो क्रॉजेक्ड टू प्रोजेक्ड इनका डे फिर इंटेंस्टि हर प्रोसेस की मुख्तलिप हो सकती है किसी process की हो सकता है आपके project में ज़रूरत ही ना पड़े तो वो आप छोड़ भी सकते हैं तो इसको हम tailor करना कहते हैं और यह हमने पहले discuss किया भी कि this is the tailoring बट anyways यह हैं जी project को manage करने की processes और यह 49 हैं लेकिन एक बात ज़रूर जहें में रखिएगा जो मैंने पहले भी बात की थी कि किसी project को चलाने के लिए किसी project को करने के लिए सिर्फ यह 49 processes से काम नहीं चलता यह तो project को manage करने के लिए generic processes है मतलब दुनिया का कोई भी project हो उसमें इन 49 processes को consider किया जा सकता है मगर सुआल यह पहला है किया आप जो project कर रहे हैं अगर वो construction के field का है तो there will be some technical processes regarding construction अगर वो telecommunication के field का है तो there will be some technical processes regarding telecommunication और software और IT और whatever तो इसका मतलब यह हुआ कि खाली यह जो 49 processes है इन से कोई project नहीं होने वाला इन processes से तो project की management को बेतर किया जा सकता है लेकिन project के अपने जो काम है अपनी जो processes है जो अपनी technology है और भी processes होंगी तो वो processes की technical processes है और वो processes जो project management की processes है इन दोनों को मिला जुला के आपको कुछ अपने project का setup डिवाइस करना पड़ेगा लेकिन चोगे हमें नहीं पता क्या आप कौन सा कौन सी किसम का project करेंगे तो यह थैसला आप और आपकी team के उपर छोड़ दिया कि आप उन processes को जो technically required हैं उनको करें, adopt करें that is no problem, we are happy about it but यह जो 49 processes हैं यह सिर्फ project को manage करने के लिए, अच्छा manage करने के लिए these are the good practices, अगर इने follow किया जा सकता है तो कोशिश करें, कि इनको जादा जादा follow किया जाए लेकिन फिर मैं एक बात दुबारा कहूंगा कि यह mandatory है mandatory नहीं है, इनको आप टेलरिंग में छोड़ भी सकते और कर भी सकते तो 49 processes के उपर हमारा focus रहेगा क्योंकि जो technical processes हैं, हमें क्या पता कि आपकी क्या है प्रोजेक को अचा मेरेज करने के लिए यह process तो पांच process ग्रोप हमारे हैं initiating process ग्रोप, planning process ग्रोप, executing process ग्रोप, monitoring and controlling process ग्रोप और closing process ग्रोप, इन में जो distribution of these 49 processes is 2 in initiation, 24 processes in plan, 10 in execution, 12 in monitoring and control, and one process in closing Apparently, इसको देख के यह अंदाजा होता है कि शायद सबसे ज़्यादा काम planning में है और यह बात गलत भी नहीं है ज़्यादा काम planning के हवाले से मतलब जिसे कहते हैं you want to be proactive हम दूर अंदेशी से काम लेना चाते हैं हम बहुत अच्छी तरह से plan करना चाते हैं ताके जब हम execution में या voluntary and control में जाएं तो हमें ज्यादा दिक्कत ना हो सोच समझ के अच्छा plan develop करके अगर मैं project करने की कोशिश करूँगा तो कामजाबी की chances काफी बढ़ जाएंगी और अगर बगएर सोचे समझे बगएर proper planning करने के मैं project को शुरू कर दूँ जो के आम तोर पे होता है तो थोड़ी थोड़ी देर में गलतियां सामने आएंगी और हमें दोबारा we have to go back to the drawing board और हमें उन चीज़ों को दुरूस करने के लिए फिर planning करनी पड़ेगी फिर planning करनी पड़ेगी तो मतलब यह है कि अगर यह कोई कहे कि जनाब plan में तो तबदील हो नहीं है क्या फाइदा शुरू में plan करने का अल्ला का नाम लेके काम शुरू करते हैं जो होगा देखा जाएगा यह हमारी आम सोच है जो के नहायती फदूल सोच है हमें दूर अंदेशी से काम लेना पड़ेगा फाइदा उसका यह होता है कि हम दूर तक सोच लेते हैं दूर तक चीज़ों को plan कर लेते हैं जहां तक visibility है जो नहीं समझाया जो अभी आपको नहीं clear हैं चीज़ें उनको छोड़ा जा सकता है लेकिन जो चीज़ें नजर आ रही हैं अब वो तो बात के लिए छोड़ने का कुछ तुक नहीं बनता ना मतब आपको एक चीज़ गलत नजर आ रही है और आप कहेंगे अच्छा यार जब महाँ पहुंचेंगे तो देखेंगे यह तो बड़ी हमाकत है अगर कोई काम गलत नजर आ रहा है या कोई गरबर है तो उसको अभी से उसके बारे में सोचना और प्लैन करना शुरू करें इसलिए प्लैनिंग बड़ा डेलिबरेट प्रॉसेस है और इसमें ज्यादा प्रॉसेस है इनिसियेशन में कम प्रॉसेस इसलिए है कि इनिसियेशन सिर्फ ऐसे ही है या उसकी उसकी शुरुवाद करनी एक्जीक्यूशन में कहने को तो सिर्फ दस प्रॉसस हैं लेकिन अगर देखा जाए तो मेजर बल्क आफ वर्क एस फार एस दारिसूर्सेज और फैनांसेज और जो दूसरी आपके चीज़ें हैं उनका कंसर्ण है तो सबसे ज़्यादा खर आपके अच्छल वर्क इस बिंग दने एक्जिशन तो यह थे जाए प्रॉससे यह थे इस आपके थे जह था देख रहा हुआ है कि नहीं होगा तो आपके जाए प्रॉससेज आपके जाए प्रॉसेशन ग्यूशन एबचार प्रॉससियर दोधी चुपर्वाइशन लीड त तो as soon as we start working टीम अपना काम शुरू करती है तो उन पे नज़र रखने वाले supervisors वगरा वो अपना monitoring and control का बंदोबस शुरू कर देते हैं तो monitoring and control starts happening as soon as execution is started, so 12 process monitoring and control के भी है तो अगर मिलाज उला के देखा जाए, तो 22 process बन जाते हैं एक ही वक्त में हो रहे होते हैं खर वो तो एक बात है लेकिन मैं ये भी बताता चलूँ कि भले हमने planning कर ली थी लेकिन बेशक आपने कितनी ही wisdom के साथ दूर अंदेशी के साथ pro activity के साथ planning की हो इस certainty का level इतना high होता है project के अंदर कि उसके बावजूद बहुत से चीज़ें हैं करकरती हैं जो कि आपके सोच में नहीं आ सकती थी plan नहीं हो सकती थी और वो बात में visible होती है काम करने के दौरान इसका मतलब है कि जब वो चीज़ visible होगी तो हमें अपने plan को दूस्ट करना होगा तो एक हद तक देखा जाए तो planning भी जा रही है planning अब नहीं होगी although we created a plan to start and we started executing the project but planning continues on जब तक project में जान में जान है planning भी होती रहेगी execution भी होती रहेगी monitoring and control भी होती रहेगी और जब सारे काम project की requirements के मताबक पूरे हो जाएंगे तो फिर लाजमी बात है कि फिर execution खतम हो चुकी होगी monitoring and control ने चेक कर लिया सारा कुछ चीक है तो फिर हम closing process group में जाते हैं और वहाँ पे सिर्फ एक जिसे कहते हैं कि एक review किया जाता है audit किया जाता है और चीज़ों को close down किया जाता है एक ही process है closing का तो यह तो एक general overview हो गया कि इन पांच process group में होता क्या है और इन में कितनी कितनी processes distributed हैं अगर आप इनको जमा करें दो और 26 और 10 36 और 12 48 और 149 processes टोटल आपको यहां पे नदर आ रही हैं आप अगर आप वो standard से पढ़ना चुरू करें standard for project management तो उसमें वो chapter 1 इसके हसाब से बना हुआ है initiation का chapter है दूसरा तीसरा चौता पांच तो पांच चेप्टर में उसने पूरी project management आपको समझाने की कोशिश की है लेकिन मैं यह समझता हूँ कि ज़्यादा बेतर है कि अगर हम इसको knowledge area आवाज पढ़ें तक जब मैं से के scope के बरे में पढ़ रहा हूँ तो मैं scope ही के उपर focus हूँ चुरू से आखर तक project चुरू से लेके आखर तक scope को लेकर चल रहा हूँ scope कैसे conceive किया कहां से लिया क्या क्या किया फिर उससे आगे क्या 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 पर उसकी execution में उसका क्या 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 تو scope की पूरी कहानी हम एक दफ़ा दो रहाते हैं इस तरह 10 knowledge Мы ईगा तो 10 दफ़ा हम पूरे process पांचों मैंसे गुजर जाते एक तो इससे बार-बार गुज़रने की वज़ा से हमें रिविजन भी हो जाती है और पका भी हो जाता है और सेकंडली हर नॉलिज इलिए का रूल मुझे सौफ इसदी क्लियर हो जाता है कि वो कैसे कैसे काम करता है तो ये जाता बेतर तरीका है इसको पढ़ने का ये वज़ा है कि नॉलिज इरिया वाइस इसमें चप्टर बनाए गए हैं अगर नॉलिज इरिया वाइस देखें तो साथ प्रॉसस हैं जो इंटीग्रेशन में हैं प्रोजेक्ट इंटिग्रेशन मैनेजमेंट के साथ प्रॉसेस हैं स्कोप मैनेजमेंट के छे प्रॉसेस हैं स्कैजूल के छे हैं कॉस्ट के चार हैं कॉल्टी के तीन हैं छे रिसूर्स के हैं तीन कम्मुनिकेशन के साथ रिस्क के और चार स्टेक होड़र की अगर आप इने जम्र करें ये भी 49 है तो दोनों तरफ से टोटल हमारा 49 ही बन रहा है इसका मतलब है कि इसी चार्ट को मैं ऐसे बनाके भी देख सकता हूँ यहाँ यह मैंने आपसे लास्ट कलास में भी डिसकस किया था यह चार्ट इस तरह हम देखा था और हम इसको डिसकस कर रहे थे यह अभी तो खेर मैं बोल रहा हूं लेकिन मैं चाहूंगा कि इसके अंदर आप लोग भी इंटरेक्ट कीजिए और जहां कोई बात समझ नहीं आती तो मुझे क्लियर ली बताईए कि जनाब यह एक्प्रेंड करनें ऑल्दो बहुत से चीज़ें आगे चल के क्लियर हो भी जा यहां पर है एन्यूवेज फार टाइम बिंग तो इस चार्ट में कुछ आपको नजर नहीं आ रहा होगा पड़ा नहीं जा रहा होगा बहुत बारी क्लिक्टा हुए मैं इस चार्ट के उपर एक काम करना चाहता हूं वह यह कि मैं सरफ इसको एक्स्प्रेंड करना चाहता सारे 49 process के नाम लिखे में और जो कॉलम बने में वो 5 process groups हैं और जो rows हैं वो 10 rows हैं और वो हैं 10 knowledge areas तो आप यह देख सकते हैं कि हर process जो यहां 49 process दिये हुए है every process is related to one knowledge area and one process group मत अगर यह manage project knowledge है यह वाला process तो आपको उसको पूछे कि यह किस knowledge area से तालुक रखता है तो आप बाहीं तरफ जाएं और देखें कि manage project knowledge जो है यह it is part of integration तो आप कह सकते हैं कि manage project knowledge integration का part है और process group में पूछा जाएं तो आप कहें हैं execution में तो मतलब यह हुआ कि integration का process execution में जो है वो manage project knowledge है क्या यह अकेला है नहीं एक और भी है direct and manage project work तो दो process integration के ऐसे हैं जो execution में होते हैं एक process इनका initiation में है एक processes का planning में है दो execution के दो monitoring and control में और एक closing में total साथ processes के हैं इसी तरह अगर आप को देखें तो initiation में कुछ नहीं है execution में कुछ नहीं है और closing में कुछ नहीं है closing में किसी का भी कुछ नहीं है closing में किसी का भी कुछ नहीं है इसका मतलब है कि वो वाहे knowledge area जो हर process group में मौझूद है वो integration ही है integration का process आपको नजर आ रहा है इनिसेशन में भी है planning में भी है execution में दो है है monitoring and control में भी दो है closing में एक है तो क्या पता चला कि integration will be everywhere पांचो process group में integration का रोल है यह तो एक बात होगी लेगिन integration है क्या बला जितना भी काम project का हो रहा है उसका overall उसको उसको combine करना compose करना और consolidate करना यह integration का काम है and therefore यह hardcore project manager की जाती जिमेदारी है और यह हमने पढ़ा था कि यह वो जिमेदारी है जो किसी और को नहीं दी जा सकती मतलब मैं scope का का काम किसी और को दे सकता हूँ time का किसी और को delegate कर सकता हूँ सारे काम मैं delegate कर सकता हूँ एक काम जो मैं किसी को delegate नहीं कर सकता वो integration है और यह मेरी as a project manager यह मेरी जाती जिमेदारी है कि मैं ensure करूं कि सारे plans synchronized हैं सारी चीजें जो हैं वो execute जब हो रही है तो वो synchronized fashion में हो रही है तो ऐसा नहों के एक चीज जो है वो तो ज़्यादा detail में execute और यह दूसरी को कुछ हो ही नहीं रहा यह भी नहीं हम चाहते हैं तो we want to be very clear about it then एक बात तो यह clear होगी कि स्वाए integration के कोई भी knowledge area ऐसा नहीं है जो पांचों process group में पाया जाता हो एक तो इसी से बात वाज़ी कि क्लोजिंग में एक ही process है और वो integration का है बाकी खाने खाली है इसका मतलब हुआ कि नहीं है कोई भी नहीं है फिर अगर आप initiation की तरफ देखें तो वहाँ भी आपको एक wide gap नज़र आता है यह एक process उसमें है integration का है और एक process stakeholder management का है बीच में जो आट knowledge areas हैं उनका कोई रोल नहीं है initiation के दुरान आप यह देख सकते हैं कोई रोल नहीं है initiation के दुरान मतलब जो हमने इनिशली गाड़ी को ignition देना है वो बस चाबी डालनी है और ignition देना है तो मोटे मोटे काम जो ignition देने के लिए या project को start करने के लिए required है बस उतना ही काम करना है ज़्यादा तफसिलात में जान और इसका सबूत क्या है there are maximum number of processes in planning and every process has got a number of processes every you know knowledge area has a number of processes कहीं कहीं तो आपको यह देखें scope में planning में आपको नजर आ रही है चार schedule में नजर आ रही है पांच पांच process तीन cost की हैं बाकी एक एक वाले भी हैं फिर आपके risk में आ जाती है पांच process हैं आप बाकी एक एक वाले भी हैं लेकिन अब आप यह देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा rush आपको नजर आता है planning में इसका मतलब है बड़ा थोरो काम है मैं यह नहीं कहा रहा कि यह वो जगह जहां सबसे जजादा पैसा लगता है यह रिसरसे लगते है यह तो planning का काम है इसमें जजदा रिसरस नहीं लगते हे लेकिन काम बहुत ज़यदा है हर चीज़ की तफ्सेडी planning बनानी है तो इस वज़जा से इतने सारे इसके अंदर काम हैं तो ये जितने भी प्राफसेज हैं ये 24 नंबर बनता है इनका और इनको हम बिसक्स करेंगे आगे चलए एक्जीकुशन में देखिए एक्जीकुशन में हर चीज एक्जीकुट हो रही है सवाए तीन चीजों के तीन खाने खाली है ये तीन स्कोप का टाइम का और कॉस्ट का तीन खाने खाली हैं ये क्या मकसद हुआ ये तीन खाने क्यों खाली है जब बाकी हर चीज़ एक्जिक्यूट हो रही है तो स्कोप, टाइम और कॉस्ट तो बड़े जरूरी है वो भी एक्जिक्यूट होने चाहिए वो क्यों एक्जिक्यूट नहीं हो पारे और अगर मैं थोड़ा सा प्लैनिंग में चला जाओं तो मैं देखूं के सबसे ज़्यादा प्रॉसस जो थे वो तो इन ही के थे, स्कोप के चार प्रॉसस थे स्कैजूल के पांच प्रॉसस थे और क्या कहते हैं, कॉस्ट के तीन प्रॉसस थे इन तीनों के इतनी डेलिबरेट प्लैनिंग की इतना गौर्फ फिकर करके प्लैन बनाया और एग्जीक्यूट करी नहीं रहे आप, यह क्या चक्क्र है, वाय आर जू नोट एग्जीक्यूटिंग अल दीस थे, सोचने की बात है, तो कोई राए देगा का इसके उपर के यह एक एग्जीक्यूट क्यों नहीं हो नहीं, मैंने पिछ रिवा बताया भी ता वैसे, यह क्या आप कहते हैं, आपका क्या ख्यार है, जी जनाव एनिवन, जी जनाव आप लोग मेरे साथ हैं भी के नहीं हैं, मैंने माइक खोल दी हैं जारूंगे, आप लोग बताईए मुझे जिसने बोलना है, मैं आपका माइक खोल देता हूं, प्लीज रेर्ज हैंड, जी जनाव, मुझे लगता है आपको वेक अप करवाना पड़ेगा, एक टेस्स ना कर लिया जाए इसी बाने, क्यों जी? चले जी, मैं इसको बात में एक्स्प्रेंट करता हूं, पहले मैं आपको एक टेस्स दे रहा हूं, ताकि आप लुग थोड़े जाग जाएं, इसके नंबर लगेंगे, और इम्तिहान में भी इसका रोल है, तो छोड़ तो सकते नहीं आप, तो यह जनाब मैं, पहले तो नहीं मैंने आपको टेस्ट कराया है न, यह शुरू कर रहा हूं जी, इस टेस्ट के अंदर, दस क्वेश्टन हैं, और आपके पास दस मिनट हैं, दस मिनट में यह दस क्वेश्टन करने हैं, इसके फॉरण बाद मैं आपको दस क्वेश्टन और दूँगा, पहले दस दस करके यह करें, और इंकम जो स्कूर मिलेगा तो फिर मैं आगे चलूँगा, इन 20 क्वेश्टन क के बाद दरमागे पड़ते हैं मैं टेस्ट टार्ट कर रहा हूं एवरीबोडी मस्ट अटेम्ट और जेन में रखेगा कि इस एक्जाम का स्कूर आपके कोर्स के पास फेल में लगेगा कोई टेस्ट ने लिए ना अभी अभी शुरू करते हैं हेर इट गोज आपको स्क्रीन पर नज़राना शुरू हो जाएगा भी यह जी मैंने स्टार्ट कर दिया और बताईए अगर आपको नज़राना शुरू हो गया कि अभी कोई मसला है तो आथ खळा कर दीजिए अदर्वाइस मुझे पता है कि टेस्ट स्टार्ट हो चुका है और आपको स्क्रीन पर आ रहा होगा 10 मिनट्स हैं जी टाइम स्टार्ट्स नौग जी शुमाइला बोलिये जी शुमाइला आपकी आवाज नहीं हारी शुमाइला भाइक तो आने आपका लिख दीजिए नीचे मैसेज में लिख दीजिए चैट में और कोई किसी का कोई डाउट है तो पूछ लीजिए जल दीजिए ओके चलने ठीक है शुरू करें जी और 10 मिनट्स वाल आपको देख पूंग झाल है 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 जी करें है जी श्क्रीन पर प्वेस्टेशन अपेर होंगे वहीं आपने टिक करने है राइट एक अंसर राइट होगा है इसी एक अंसर को आपने टिक करने हैं और शीवर आपकर देंगे आखर मिसा पेका देंगे झाल के देंगे आपकर देंगे आपकर देंगे आपकरागश की झाल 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 जी जनाब दस मिनट तो हो गए हैं और अभी तक सिर्फ 38 परसंट सब्मिशन आई हैं मेरे पास हरी आप मैं आपको एक-दो मिनट और देता हूं यह कंप्लीट करें और जब मेरे पास 100 परसंट आ जाएगा तो 62 परसंट होगी जी सब्मिशन मतलब यह है कि तो आप रोग तेरा लोग हैं बस दो चार लोग हैं उनका अभी कंप्लीट नहीं हुआ ते सिर्म लिक ही जी झाल झाल परसंट होगे जल्दी करें एक दो लोग रहे हैं अभी अगर मैंने एक्जाम यहां से बंद कर दिया तो फिर आप लोग नहीं रुक जाएगा आपका आप कंप्लीट नहीं कर सकते पिरूए झाल झाल जी जनाब ताइम हो गया जी 77 पी रुके में जो एक आद बंदा है वो नहीं कर रहा है एक या दो लोग मैं पेपर पंद कर रहा हूं जी पेपर पंद हो गया जिसने जितना किया हुआ है वह वहीं पर रुक जाएगा और मैं इसको भी रिव्यू करने लगा हूं यह आपके स्क्रीन पे शेयर भी होगा ओके जी ओवराल जो आपका स्कोर है अभी मैं इंडिविजिल स्कोर की बात नहीं कर रहा ओवराल स्कोर जो है वो 64 परसंट है पूरी क्लास का विच इस गुड एनफ बुरी बात नहीं है बहुत जबरदस्त है स्कोर क्वेस्टन नमबर बन जो है वो 75 परसंट लोगों ने सही जवाब दिया है और इसका सही आंसर था डी मेरा ख्याल है यह तो बेसिक रेवनेजन थी इसका तो किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए था जो 25 परसंट लोगों ने गलत जवाब दिया है उसकी कोई खास रीजन ब वह तकरीवन 42 परसंट लोगों ने ठीट दिया है और यह कोई अच्छा नहीं मैं तो पड़ा तो हमने बड़ी तफसील से था रहा और मैंने कहा था कांसेप्शिली चीजों को समझें अगर आपने नहीं समझा तो तो यह बिक फ्लॉ हमने तो कोशिश पूरी किया हमने तो क की क्रेक्ट आंसर है जी सेंट्रलाइज मैनेजमेंट ओवन और मोर पोर्पोलियो तो चीव स्टेजिक अब्जेक्टिव चौथा क्विस्टन जो है वह आदे लोगों का ठीक है आदों का गलत है यह भी को इतनी अच्छी प्रफॉर्मस नहीं है आल अफॉलिंग और क्वेस स्टेक्षोल्डर और प्रॉजेक्ट मैनेजर शुड आंसर टू डिवेलफ तो प्रॉजेक्ट मैनेजर प्रॉजेक्ट सक्सेस मैयत अच्छा यह जो क्वेस्टन होते हैं जिनके एंड पर एक्सेप्ट का लफज लगा होता है यह अमूमन लोगों को कंफ्यूज कर देते है वो इसका मतलब ही होता है कि यह जितनी भी चॉजिस दी हैं इन्हें यह सब ठीक हैं सवाए एक के मतलब यह नेगिटिविटी पूछ रहा है कि कौन सी बात है जो आप नहीं कंसिडर करते हैं की स्टेकोलडर से क्वेस्टन जें देखें जी पहला उसे का जी वट ड़स सक्स सब्सक्ट करें हैं एंप यह इस लिए बहुड लागी है लेकिन हैं बतार स्टेकैशन रफेकें सब्सक्रायर। यह बहुत है शबना स्वड़िक पूमिएँकर मोय सेफिख्य деньги डिकमें माफ्यार जो बढ़ें श्योंगमीकर्णी यह जो ने सब्यात शीन पर लोगों का ठीक है I would say okay मगर यह कि यह definition थी इन में को इतना ज़्यादा flaw होना नहीं चाहिए था यह 100% भी ठीक हो सकता था question no.6 50% लोगों का ठीक है not good इसमें भी accept लगा हुआ था शायद विश्की विज़े से लोग confused हुए हो all of the falling are true about projects and operations मतलब सब कुछ true है स्वाए एक statement के वो statement आपने ढूमनी थी कि जो projects और operations के हवाले से statement true नहीं है पहली में कहता है operations are ongoing endeavors and that produce repetitive outputs whereas projects are temporary endeavor यह भी ठीक है projects require project management activities and skill sets whereas operations require business process and operations यह भी ठीक है projects can interact intersect with operations during product lifecycle deliverables and knowledge are transferred between the two यह भी ठीक है project cannot help achieve an organization's goal long term goals therefore strategic activities are addressed through operations यह बिल्कुल statement है आपको तो शुरूर से पढ़ाते आ रहे हैं कि project और operation दोनों जो काम भी organization में होगा वो strategy की alignment में होगा तो हर चीज strategy को contribute कर रही होती है यह नहीं होता कि project चूंके चोटे होते हैं इसके contribute नहीं करते हैं यह बिल्कुल गलत statement है तो यह जना बी जो है इसके इसके इसमें कुर्रेक्ट आंसर था क्वेस्टन निबर सेवन का तो बहुत बुरा आल है जी शिर्फ पच्चीस फिसद लोगों ने इसका सही जवाब दिया है आप डैट इस वेरी बैट वेरी बैट का दे यूर कहां पर प्रॉजेक्ट प्रोग्राइम और उपरेशन सब को consolidated करके किया जाता है वह portfolio management में किया जाता है इसमें कौन सी ऐसी बात थी किया आप लोगों उसे गल्द किया है क्वेशन नमर एट जो है वह 75 पर संट ने लोगों ने ठीक किया है यह यह लेकिन आइवस एक्स्टेक्टिंग बेटर पीमब्यों के इस स्टेंडर्ड फॉर मैंजिंग प्रोजेक्ट्स आल आफ टाइम मैंजिंग आल प्रोजेक्ट्स मोस्ट आफ टाइम यह सबसे बेतरी स्टेट्मेंट है कि मोस्ट देखें यह जो एक गुड़ प्रेक्टिस गाइड आपको बनाके दी गई है इसलिए दी गई है कि दिस विल भी एप्लिकेबल तू मोस्ट आफ प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट मोस्ट आफ टाइम बट एक्सेप्शिंग अर्सम टाइम दे में sequential and sometimes overlapping project phases whose name number are determined by the management and control needs of the organization are organization involved involved in the project is known as project life cycle phases जो होती है जो होती है यह भी 67% लोगो ने ठीक किया question number 10 accept वाला question था लेकिन 92% लोगों ने ठीक किया है that is very good जो एक आथ बंदेर ने सही नहीं किया उसको भी तुरा समझ देना चाहिए कि यह इसमें कोई इतना difficult वाली बात नहीं अच्छा जी अब मैं आप से पूछूँगा कि के what is your score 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 तो मिले है ना आपको मैं माइक on कर रह करके हैं और जब बोलने को क्यों ता बहुंड कीजेगा और मैं शवीक साब अपना माइक तरह म्यूट कीजिए अपनी तरफ से हाँ बिलकुल अच्छा जी अब यह अभी किसका है हमाँ शवीक म्यूट कीजेगा अपना जी अब्दुल्ला मैमूट साब आपके क्या मार्स ह हैं मेरे 50 आए हैं और आसिप साब आसिफ खटक साब प्रवाद की आसिव खटक साब ओलाम बास साब मौमद शवीक साब क्या रिजल्ट है आपका मेरे पास है मजूद लेकिन मैं देखना ने मैं पूछना जा रहो हूं आप से मौमद रावेल यह जिन के पीछे माइक से हवाज वो डिस्रेबंस आ रही हूं माइक बंद कर रहा हूं जब बोलना हो तो बता दिएगा राविल शाहिद प्लीज टेल मी यूर मार्स अमेर खान नदीम अलगा ता सरो मैं बार तरो 60 पर सुन मार्क समय अमैर इस 60 पर संट हो गया गुट वरी गुट और नदीम अलगा ता साथ शुमाईला तर शिक्सपी पर संट शाहिए कर सक्ष्ट पर स्ट्पर संट इसके बाद तू़वह तूबा तूबा नजीश अस्लमीं कुम से बीटी पाइसेंट एटी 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 पर जीए विड़े उस्मान अली अक्रम सिक्स्टी परतन सर और वजाहत खालेट वजाहत उस्रा एमद जिनके 80 से उपर है अब भी सारे लोगों ने बताया भी नहीं है जिनके 80 से उपर है अब जिनके जी शुपीट कितने नंबर है कि सेवंटी पर्जेंट हैं हमें शुपीट ओके वह बहुत अच्छा जी जबर्दस्ट जबर्दस्ट अच्छा जी मैं एक दिवाद फिर पूछ वहां आसिफ शाब आपके कितने हैं कि उलाओं बास कि रवेल कि नदीम अलाजयता और वजाब मेरे 60 पर सेंट है पुलाओं बास ठीक हो किया आसिफ खुटक साब रहे गए रवेल रहे गए इदर विसिबल तो नहीं हो रहा है नहीं आपने जब वो पेर पर कंप्डीट किया है तो आपको स्कूर नहीं आया है सबको नज़र है आपको क्यों नहीं आया है में पास मेरे पास ये स्टक स्टीन्ज ये या लिए मेरे पास थो नहीं है आपके तुो जात हो जातो ऑच्छा बजात ये आपका बन गया होगा मैं वो देख लोगा इस नदीम आपने लुड़ आभील कर नहीं पता चला असिफ और श॥र। शाव कंपारिद लोगा ने फाद कॉम्पाइल ऊजाएगा तो नहीं है आपका अप्रॉल्स के लिए इसाथ अफैस लेता हूं तो आप 60 से उपर ले रहे हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन जो लोग 80 80 से उपर ले रहे हैं वह लाजमी बात है कि वह और भी ज्यादा बेटर तरीके से चीज़ें को समझे हुए ऐसा ऐसे केसे हमारे पास में खाल है कोई सल्डम ही है जो 60 से काम है कि नो प्रॉब्म कोई इतना फरक भी नहीं है तो अब या रोक के भी अच्छा जी अभी इसी एक्सराइज को एक दोफार रिपीट करते हैं और लेट उस दूट टेस्ट आफ अगें टैन क्वेस्टन्स आप जड़ा तोड़ा दिल लगा के कीजिएगा यह मैं लांच कर रहा हूं और शुरू हो रहा है पर प्राइम एरबानी दस मिनट हैं दस मिनट के बाद अगर आप ने कप्डेट नहीं किया होगा तो मैं क्लोज करते हैं ठीके जी हेर इट गोज टाइम स्टार्ट स्नॉप झाल झाल जिन लोगं का क्विज नहीं आ रहा या स्कीन स्टक हो गई है आप लोग आउट करके दुबारा लॉग इन करेंगे तो आपकी आ जाएगी मैं आपको एक शर्टाइम भी दे दूगा झाल जो knowledge area हैं उनको कैसे map होते हैं पांच process groups के साथ देखें processes तो वही 49 है आप बेशक इस तरफ से देख लें या उस तरफ से देख लें आप process groups के साथ के साथ के साथ के साथ काम तो हर process ने वही करना है जो उसका काम है बात सिर्फ को locate करने की है तो उसको understand करने के लिए ये जो मैं अभी आप से discussion करने वाला हूँ ये बड़ी important है ना सिर्फ ये कि हमें इस बात की समझ आएगी कि हम इड़र से जाएं और उदर से जाएं मसला हमारा हाल हो जाएगा कि यहां हम process groups के हवाले से बात करने लिए और इसको जब आप समझ आ जाएगी तो अब इसको translate करना knowledge area के हवाले से बहुत असान हो जाएगा इस diagram में जो कि आपको नज़र आ रहा है इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ पांच process groups का आपस का interaction दिखाया गया है और याद रहे कि सिर्फ process groups का process अंदर के processes क्या है at least इस diagram में तो उनको discuss नहीं किया गया क्या किया है हमने अगर आप गौर कीजिए diagram के उपर तो यह जो इस तरह का box है rounded corners वाला box यह हमारे process groups है सबसे उपर initiation है यह वाला planning का है यह नीचे यह execution का है यह जो लंबा right hand side के उपर जो है यह monitoring and control का box है यह process group है पूरा process group मतलब और यह closing का है तो आप मुझे कोई पिताए initiation के process group में कितने process हैं देखते हैं आपकी memory check करते हैं how many processes are there in initiation process group total number two wonderful wonderful okay planning में कितने हैं अब लैनिंग प्रॉसस लूप के total number of processes ग्राश्चेस समवन जिस 7 ने शायद 7 planning यह ज़्याद प्लैनिंग में बहुत ज़्याद हैं जी एनिवन एल्स उस्रा इसको वर्टिकल देखेंगे या और जॉंटल में वर्टिकल में देखेंगे ना इसमें सारी थे planning बैप्लैनिंग में पुछाओ प्लैनिंग में तो वर्टिकल ही देखेंगे ना फिर जी अ उस्रा जूसफ जूसफ जबसे ज्यादा देखेंगे 49 में से 24 ऑल्मोस 50 पर संट आलमोस 50 पर संट प्रॉससे आर इन प्लैनिग प्लैनिंग इस मोस्ट है विली लोड़े 24 प्रॉससे एग्जी क्यूशन में कितने हैं एग्जी कुशन में कितने दस मॉन्डरिंग इन कंट्रोल में 12 क्लोजिंग में एक ठीक जमा की दिये तो जमा 24 26 जमा 10 36 जमा 12 48 और क्लोजिंग का एक 49 टोटल 49 प्रोसेस हैं लेकिन वो हमें अभी नजर नहीं आ रहे और नहीं हम अभी इस डिटेल में जाना चाह रहे हैं इस डियाग्राम में कि उसके अंदर क्या क्या है इस वकत वी विल कंसिडर देम एस ब्लैक बॉक्से हर जो प्रोसेस ग्रूप है उसको हम एक ब्लैक कुछ और भी वॉक्स मौझूद हैं एक किसम के बॉक्स जो हैं वो यह यह हैं जिनकी दोनों साइड़ें थोड़ी बड़ी हैं यह एक्सटर्नल एंटिटीज कह लीजिए आप इसको यह प्रोसेस ग्रूप तो इंटरनल थे ना यह एक्सटर्नल एंटिटीज हैं कौन-कौन कर रहा है इन प्रोसेस के साथ में यह एक एंटिटी तो है जनाब्रोजेक्ट का स्पॉसर मैं एक एंटिटी आपकी अपनीनर के एक आपका कस्टमर तो यह एक में सारे encompass हो जाते हैं यह वो entities हैं जो आपके साथ इंट्रेक्ट करें कि दिर्मियान में बिल्कुछ center में एक उसने document बनाया हुआ project document यह समझ दीजिए कि एक archive है जहां पर आप रख रहे हैं अपने जो जो कुछ बनाते जा रहे हैं वह यहां रखते जा रहे हैं अब आजाएए arrows के उपर you can see two types of arrows here one are in a lighter shade white white से नज़र आ रहे हैं और कुछ ग्रेश से arrows नज़र आ रहे हैं जो वाइट वाले arrows हैं जे शो process group to process group interaction आप बेशक गौर कर लीजिए यह जितने white arrows हैं वो किसी process group से निकलता है किसी और process group में गुल जाता है process group to process group जो travel करना है वो आपने white arrows के दुरू करना है लेकिन अगर किसी external entity के साथ आप communicate कर रहे हैं तो वो grey arrows के साथ कर रहे हैं आई होब यह convention employee clear होगी अब मैं आपको इसका flow दिखाऊंगा और उससे आप काफी चीज़े समझ जाएंगे और पिर जब हम आगे पढ़ना शुरू करेंगे और तफसील में तो वो चीज़ें आपको बहुत वाज़े होके समझ आना शुरू हो जाएंगी तो मतलब कोई बात है कि मुझे समझ नहीं आती कि आप कप सो गए हैं और कप जाग गए हैं ठीक है जी अभी वी तीन लोग जो हैं वो कोई और विंड़ो को बैटे हो नदर आ रहे हैं इंट्रेस्ट का यह जब लेवल होगा तो मसला तो होगा एनिवेज अब जनाब क्या है कि प्रोजेक्ट शुरू कैसे होता है इनिशियेट कैसे होता है प्रोजेक्ट को इनिशियेशन के लिए हुकम नामा चाहिए उसको कहते हैं प्रोजेक्ट चार्टर प्रोजेक्ट चार्टर कौन बनाएगा कौन देगा हुकम नामा कौन देगा बन्यादी तोर पे यह जो जो ओनर है या जो ओधर है वो प्रॉजेक्ट स्पांसर हैं आप प्रॉजेक्ट स्पांसर साफ्प्रोजर्जक्ट में दाखिल हो रहे हैं अभी इनोंने चार्टर बनाना है लेकिन इनको कुछ काघजात दिए गएंगे ये वो कुछ काख़ात हैं जो इस प्रोजेक्ट को शुरू होने से पहले जो कारवाईयां प्री प्रोजेक्ट की होती रही हैं उन से इन चीजों ने जनम लिया था ये कोई प्रोजेक्ट स्पॉंसर ने नहीं बनाई ये मैं बड़ा आपको एंफसिस करके कह रहा हूं कि ये इनपुट साथ देके आ रहा है ये उपर देखे बिजनस डॉकुमेंट्स और एग्रिमेंट्स लिका हुए है ये चीजें इनका खालिक स्पॉंसर नहीं है बलके उसको मिली हैं कि ये ले जाओ और इनकी रोश्री में प्रोजेक्ट मैनेजर को साइन करो और उसको ये चार् बिजनस डॉकुमेंट्स और एक हैं एग्रिमेंट्स पहले देखते हैं बिजनस डॉकुमेंट्स क्या होते हैं जो भी काम हम करने जा रहे हैं किसी ना किसी ने उसकी फीजिबिलिटी तो बनाई होगी feasibility क्यों बनती है if there is a business need अगर एक काम को करने की कोई जरूरत हुई organization में तब वो किया जाएगा ना तो business need का exist करना जरूरी है although इस बात का sponsor से या project manager से कोई तालुक नहीं है यह वाला अमल जो है यह हमसे पहले हो चुका है somebody has done the business case they have created the feasibility and business case तो business need was existing normally यह business analyst का काम होता है तो business need was existing उसको justify करने के लिए feasibility बनाई गई और ultimately जो आपने थाबित किया कि यह चीज़ वाकिए सूद मन रहेगी तो इसको कहते हैं business case you have developed somebody has developed a business case एक document business document का तो business documents में तो business case है जिसकी बुनियाद पर हम इस project को शुरू करने लगे हैं तूसरी important चीज़ इसमें उसको कहते हैं benefits management plan अगर आपको याद हो हमने कुछ बातें की थी benefit realization के हवाले से मैंने ये बताया था कि organization में कोई भी project या program को जब जनम दिया जाता है उसको उसके पीछे एक long term outcome या benefit मते नजर होता है मिसाल के तोर पे अगर आपको school construct करने को कहा जा रहा है तो उनको खाली school नहीं चाहिए project के लिए तो खेर school बनाना ही mission है लेकिन उनको खाली school नहीं चाहिए वो ये school क्यों बनवा रहे हैं उसके पीछे को बिजनस केस होगा उसके पीछे को उसके benefits होंगे वो चाहते होंगे कि इस इतने बंदों को इतने अरसे के अंदर यहां से फारगल तहसिल किया जाए तो ये वो benefit होगा जिसके लिए school बनाया जा रहा होगा और ये जो project आपको दिया गया है school कस्टक्ट करने का ultimately ये इस school के कस्टक्ट होने के बाद वो खाब पूरा होगा वो benefit realize होगा बले वो चार पांच अदस साल ही क्यों ना लग जाए तो although benefit की realization का directly project की life से कोई तालग नहीं है project की life में भी कुछ benefit realize हो सकते हैं कुछ बाद में और बहुत से देर तक होते रहेंगे तो लेकिन फिर भी but ever the case हर project का कोई ना कोई benefits जरूर होगा वो benefits को कैसे manage किया जाएगा उसका benefit management plan बना हुआ होगा आपके पास तब कहीं जाके project को शूरूर किया जा रहा होगा तो business document के अंदर दो चीज़े मैंने आपको बताएं एक benefit management plan और दूसरा business case फिर आ जाते हैं agreements agreements के अंदर अगर ये depend करता है कि ये जो आप काम कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं अमोमन जिसके लिए किया जाता है उसको कहते हैं हम customer उसकी खायश के लिए he is paying us for doing this job right तो हम जिसके लिए ये काम कर रहे हैं जिसने हमसे हमारी services acquire की है वो मेरा customer है तो जो customer है उसके लिए हम ये काम कर रहे हैं तो उसके साथ जो हमारी understanding है वो contract के सुरत में भी हो सकती है वो कोई mutual agreement हो सकता है या वो MOU भी हो सकता है कोई भी चीज तो मतलब कहने का यह है कि some form of agreement is there और अगर proper contract है तो contract भी हो सकता है तो यह यह चीजें हमें मिलेंगी यह पहले से मौजूद होंगी exist करती होंगी और project sponsor armed with these documents enters the project and in initiation process group में वो दाखिल होता है इनिशेशन process group में आपको याद होगा दो ही process है एक जो पहला process है जो sponsor की जिमेदारी में आता है वो है कि charter का जारी करना चार्टर का बनाना और उसको जारी करना तो इन ही document जो करिये साथ देखिया आया था उनकी रोशनी में वो बहुत से चीज़ें देखता है business case को study करता है contract को देखता है बाकी सब चीज़ों को देखता है और फिर वो एक authorization create करता है एक हुकम नामा जारी करता है और project manager को वो कुछ उपर देता है उस charter के अंदर although this is not a very detailed document कुछ रहूंगा यह ख्याल होता है कि यह बहुत लंबा चौड़ा इस तरह की मोटी मोटी बातें इसमें होंगी और वो बातें एक चार्टर की शकल में त्यार की देए चार्टर को त्यार करने में वैसे तो जिमेदारी यह sponsor की है कि वो खुदी बनाए और वो issue पर होकम नामा है लेकिन अगर project manager पहले से exist करता है तो project manager को भी यह जिमेदारी स पे चार्टर बनाने में मदद हादल कर लें लेकिन project manager की जिमेदारी नहीं बन जाएगी कि वो चार्टर बनाए यह जिमेदारी चार्टर को लिखने की बनाने की project sponsor ही के आहाते में रहेगी project manager can help him can support him लेकिन आप यह देखते हैं अगर मुझे कहा जाए कि अपने लिए सब्सक्राइब के लोग होते हैं उनको बहुत वज़ा काम खुद शायद नहीं करना पसंद करते हैं तो वो फिर project manager से कुछ मदद सीख करते हैं और इस तरह फिर वो ultimately the signatory of this document is either the sponsor or the steering committee इससे उपर एक बोर्ड डिरेक्टर जा इसी कुछी चीज़ होगी project board होगा जिसको मैं भी यह sponsor एड कर रहा हूं और ऐसी क्या बात है जो मुझे अभी initiation में करने की जरूरत है मतलब बन्यादी शर्ट तो पूरी होगी ने गाड़ी में aggression तो लगा दिया मैंने अब दूसरा काम क्या है इस से पेशतर के हर चीज़ की detailed planning की जाए एक बात हमें यहां करनी होगी और वो यह करना होगा और यह आप भी समझ दीजिए बना important step है कि जो काम है उसके उपर focus अभी ना कीजिएगा जो चार्टर को समझ लीजिए project sponsor के साथ discuss कर लीजिए as a project manager उसकी बात समझ लीजिए अगर को doubt है तो clear कर लीजिए मगर फॉरी तोर पे आपने planning के उपर नहीं सोचना शूब कर देना किया अच्छा मैं इसको करूंगा कैसे इसको हमें थोड़ी अपनी तबीदों में तहम्मल लाने की जुरूरत है we have a tendency of jumping to conclusions अभी अगले की आदी बात सुनी होती है हम उसको जवाब देने की कोईश करते है requirement अभी पूरी तरह समझ भी नहीं आई सिर्फ मोटी मोटी बात उसमें बताई है project sponsor ने और मैं कहते हूं सर मैं बताता हूं मैं कैसे करूंगा मैं यह से करूंगा ऐसे करूंगा यह है बेतहमल लोगों का काम ठीक है ना जिनके पास अकल कम होती है तो वो जितनी होती है उसे कोईश्च करते हैं तो बन्यादी तोर पे आपने कोई planning की बात भी नहीं करनी बलके अकलमंदी का तकाज़ा है कि first of all try to identify all the possible stakeholders with whom you may have to interact for this project जो project पे कोई असर अंदाज हो सकते हैं किसी वज़ा से किसी तरह से या project उनके उपर असर डाल सकता है ऐसे तमाम लोग इस बात को भूल जाएं कि कौन बड़ा है कौन चोटा है कौन internal है कौन external है कौन negative है कौन positive है try to identify as many stakeholders as possible क्योंकि जब मैंने planning करनी है तफसीरी तो मुझे इन लोगों से interact करना पड़ेगा requirements confirm करवानी पड़ेंगी risk identify करने है बड़े काम मैंने करने है जिसमें मुझे इन stakeholder के साथ interact करना है इन stakeholders की गहर मौजूद की में मैं project नहीं कर सकता आम तोर पर हम यह समझते हैं कि project की team है और मैं हूँ और मुझे हुकम देने वाला मेरा बास है कानी खतम यही दुनिया मेरी मुखत सब्सक्राइब कांट्रेक्ट है customer के साथ है customer ने कह दिया यह काम करो बास का हुकम है मैं तो करूँगा भाई ऐसे काम नह होते हैं आपको इंट्रेक्ट करना पड़ेगा ना सिर्फ customer के साथ बलके और लोगों के साथ भी और लोगों भी आप पर असर अंदाज हो सकते हैं project के लिए आप यह नहीं कर सकते ही मैं customer नहीं काया कि जिस ऐसे होगी तो बस ऐसे ही हो there may be certain circumstances where you may have to go back to the customer and tell him के जिनाब यह हाला तो वाक्याद तो ऐसे हैं और यह तो नहीं हो सकता जैसे आप कह रहें और उसकी दूसरे stakeholders की जो needs and expectations and requirements हैं वो अपनी जगाए important है खैर तो यह identification of stakeholder is also a job a process in initiation के दो ही process है एक चार्टर को बनाना और दूसरा stakeholders को identify करना नतीजातन हमारे पास जो planning में चीज़ें आके receive होती हैं उसमें यह दोनों charter भी आ गया और stakeholder का register भी आ गया along with the stakeholder management strategy यह तो थे white वाले arrows पीछे से क्या क्या चीज़ें मिल रही थी sponsor जो चीज़ें लेकि आया था वो तो मैंने आपको पता दिया कि business documents और agreements थे इसके इलावा आपकी organization की तरफ से आपको organizational process assets और enterprise environmental factors receive हो रहे हैं और अगर आपको याद हो जो हमने second chapter में इन दोनों चीज़ों को बहुत तफसील में पुड़ा था तो हमने यह कहा था कि 49 process है ना almost every process will have these two things as input with an exception of very few एक दो ऐसे process हैं जिसमें शायद आपको इनकी जुरुवत ना पढ़ती हो वरना 49 के 49 process almost all of them require this as an input both of these things so whatever processes are there in initiation उनको यह दोनों चीज़ें चाहिए होंगी जब आप चार्टर बना रहे हैं तब यह दोनों चीज़ें चाहिए होंगी लेकिन यह दोनों चीज़ें मुक्तलिफ परपस सर्फ करेंगी हर process के लिए बिसाल के तौर पर चार्टर बनाने के लिए मुझे अगर कोई ऐसे environmental factors हैं जो चार्टर बनाने के उपर अदाज हो सकते हैं मुझे consider करना पड़ेगा अगर कोई direction available है कोई policy available है organizational process assets में या परणे lessons learned है या कोई format बना हुआ है जिस template है जिसको मैंने follow करके charter बनाने है तो मैं उसको इसको इस्तमाल करूँगा तो यह इन चीजों की इसलिए जरूरत पड़ती है इसी तरह जब मैं stakeholder identify कर रहा हूं तो stakeholder के register का कोई format होगा कोई guideline होगी कोई और instructions होगी कोई restrictions होगी कोई constraints होगे तो वो चीज़ें जो है मुझे इधर से देखनी पड़ेंगी इस वज़ा से मुझे ये दोनों चीज़ें हर जगह required है खैर जी तो ये बात होगी इसके इलावा आप देख रहे हैं कि जितने भी arrow initiation process group के अंदर जा रहे ह हैं या आ रहे हैं हमने सब की बात कर ली accept ये दो एक ये arrow और एक ये arrow एक एरो है जो उपर से नीचे की तरफ चला जा रहा है और जो execution तक जाता है इस पर लिखा हुए resource calendar और execution तक भी जाता है और फिर यहां से वापिस उपर planning के अंदर भी आ रहा है लेकि originate ये हो रहा है इ calendar होता है कि जो आपके मुख्लिफ resources बले वो इनसानी resource है या चीजें है कि ये इनकी availability कब कब होगी एक बंदा है वो हमें चाहिए प्राजेक्ट के उपर वो बंदा कब फारिग है काम करने के लिए प्राजेक्ट का वो जिन तारीखों में available है ये उस resource का calendar है इसका मतलब है कि मैं उस resource को उनी आवकात में इस्तमाल कर सकता हूँ उसके इलावा नहीं कर सकता हूँ ठीक है जी तो ये resource calendar अब resource calendar ये उपर से नीचे क्यों आ रहा है नीचे से उपर क्यों जा रहा है ये क्या कानी है तो इसमें मैं आपको सिर्फ इतना समझा दूं कि जब जब कोई resource mobilize होग तब तब resource calendar उसका बनता रहेगा although जो major chunk of resources है वो तो execution के दुरान mobilize होने है लेकिन initiation के वक्त भी project manager तो nominate हो गया हुए project manager एक resource है तो कहने का मक्सद ये है कि एक भी resource जब mobilize हो गया तो उसका resource calendar तो available हो गया resource calendar तभी available होता है जब कोई resource on board आ जाता है जब तक वो on board नहीं आता तब तक वो हाम ख्याल है हमारा अंदाजा है कि ये resource हमें इस time पे मिल जाएगा इतनी देर के लिए मिल जाएगा लेकिन actually जब वो बंदा हायर होगा तब वो पताएगा कि मैं फारिग हों के नहीं हूँ इसलिए असल में जो executing process group है ये वो मंबाय है ये वो जगह है जहां resource calendar actually form होते हैं लेकिन planning में हम resource calendar assume करते हैं हम कहते हैं जी इतने बंदे होंगे और ये इतना काम करनेंगे इतने गेटोंगे तो resource calendar तो न लोगा लेकिन असल हकीका तब ही पता चलती है जब हम execution में जाते हैं जब execution में जाते हैं और actual resource का calendar पता चलता है तो उसकी रोशनी में वापस planning में आके हम resource calendar update करते हैं और अपना plan update करते हैं यह resource calendar की कानी होगी आखरी एक चीज़ जो एक arrow उपर की तरफ जा रहा है initiation को यह वाला arrow उपर जा रहा है initiation की तरफ इसके ओपर लिखाव है procurement documents यह क्यों जा रहा है मैं आपको वाज़े कर देता हूं यह जो project हमने करना है planning के अंदर हम बहुत कुछ करेंगे वहां हम यह भी decide करेंगे कि इस project में से कौन-कौन सी चीज़ या कौन-कौन सा portion of work हम आउट्सोर्स करना पड़ेगा सब contract करना पड़ेगा अब फैसला तो planning के अंदर हुआ कि कौन-कौन सा portion of work सब contract करना है जब वह फैसला होगा तो फिर उसके procurement document बनेंगे और फिया कोटेशन जो भी जबता बनें जब वह बनेंगे तो नीड राइज होगी contractor की अब contractor को तो हम देख लेंगे जब वह बिड़ करेगा लेकिन मुझे अभी से कमसकम planning के वक्त यह अंदाजा होना चाहिए कि कौन-कौन लोग expected bidder हो सकते हैं तो यह वह हमारे stakeholder होंगे न तो चुके अभी तक जो stakeholder identify हुए हैं उसकत हमें इस बात का नहीं पता था कि हम क्या बाहर से करवाना चाहते हैं चुहीं हमें यह बात पता चली planning के दोरान हमने procurement document भेज़ दिये initiation को इनिशेशन में जो identify stakeholder का process था उसने उसकी रोश्नी में इन जो कहते हैं expected bidder जो हैं इनको भी इनकी भी identification कर ली और उनके नाम भी stakeholder register में डाल दिये यह purpose था इनिशेशन का काम हो गया जी खत्म any questions as far as initiation is concerned सारे arrow जो इनिशेशन के अंदर जा रहे हैं या इससे निकल रहे हैं मैंने सारे आपको explain कर दी कोई चीज ना समझ आई हो तो मुझे बताईए जीजनाब या जितना जोर लगा के मैं आपको पढ़ा रहा हूं आप प्रहे मिरवनी उसका 110 जोर लगा के कम असकम question पूछे मुझे मुझे खुशी होगी को कुछ सुन भी रहे है जीजनाब ऐसा तो हो नहीं सकता कि मैं इतना अच्छा पढ़ा रहा हूं कि हर बात समझ आ रही है क्योंकि मुझे पता है कि आपसे अक्षर लोग अडिन्टिव नहीं बैटे तो question तो होना चाहिए अच्छा जी फिर ऐसा करते हैं मैं question पूछ लेता हूं हुलाम अबाद साहब आर यू देव हुलाम अबाद साहब प्लीज रेस हैं जी पूलाम अबाद साहब आपसे एक question है यह जो resource calendar होता है कि यह कब बनता है कि रिसोर्स क्लेंडर कब बनता है जी जनाब जिख दीजिए चैट में लिख दीजिए अगर बोला नहीं जा रहा यह अब्दुल्ला मेहमूद साहब आप बतादे सर जब resource finalize हो जाए ना तब हमारे research calendar बनता है resource calendar उस वकद बनता है जब resource on board आ जाए देखे ना आपको एक project पर किसी ने नॉमिनेट कर दिया और चब नॉमिनेट किया तो आपने बता है भाई मैं तो सिर्फ तीन से छे बज़े वेलिबल हूँ इस slot में मेरे इस्टमाल करना है कर लो बाकी तो भी मैं मस्रूफ हूं तो फिर आपका resource calendar होगा तीन से चे और उन्होंने जब भी कोई आपके लिए काम देना होगा तो वो तीन से चे ही देंगे आप यह है जी resource calendar तो resource calendar हमें expectation जरूर होती है कि क्या होना चाहिए लेकिन असल में होता वो नहीं है जो होना चाहिए होता वो है जो होता है जो facts है जो हकीकत है कौन सा resource कितनी देर के लिए available हुआ है इसी तरह मिसाल के तौर पे आपके एक गाड़ी है या बुल्डोजर है आपके पास बुल्डोजर का भी resource calendar है उसकी instruction book में लिखा हुआ है कि इसको ह लार जाड़ी समाना नहीं कर सकते हैं आपको हफते में एक दफ़ा उसे break देनी पड़ेगी और उसकी यह यह maintenance है वो करवानी पड़ेंगी तो इस तरीके के साथ आपके जो जो नॉन लिविंग resource है उनका भी calendar है या for example एक machine है जो आपको पता है कि हमारे project को सिर्फ दिन में 8 गहंटे के लिए मिली है और सिर्फ तीन दिन के लिए मिली है उस machine से जो काम कराने उन तीन दिनों में किरा लें उन आठ गहंटों के अंदर 24 आर्स तो यह बात है जी यह हो गया रिसोर्ट के लेंडर के वाले से मैं आगे चलता हूं planning के उपर एक्सपेक्टिंग के आप लोग मेरी बातें समझ रहे होंगे प्लैनिंग के अंदर अब आप देखिए यहां पे क्या-क्या एरोज इन हो रहे हैं यह तो प्रोजेक्ट चार्ट आ रहे हैं वेरी फाइन वी अंडर्स्टेंड का से आ रहे हैं इसके इलावा जो हमारी ओजिशन की तरफ से ओजिशनल प्रोशेशन चैस्ट यह देखिए यह यह वला एरोज आते आहिए और मेनी प्रोंटीफ प्रोंटीफव प्रोंसेश को मिल रहा है अब प्लैनिंग में है क्या से यह पाउ मैं इन यह ग्या जर्जिवर अर्ट्वार्स यहीं तो अन्य सैंट इंटरप्लाइज कर रहा है कि वह चीज़ें यहां से आ रहे हैं उसके बाद एक सिनिशले वाले एरो को देखें ये कहां से आया ये जनाब दो जगों से आ रहा है मिलके ये दो जगे कौन सी है एक तो मेरी अपनी और एक मेरा कस्टमर है और दरम्यान में लिखा है टीमिंग एग्रिमेंट मतलब ऐसे काम जो हमने और कस्टमर ने आपस में इ कटे करने हैं उनकी क्या कंडिशन है टीमिंग एग्रिमेंट की क्या कंडिशन है कि जनाब इतने घंटे वो बैटेगा और ये होगा और वो होगा जो भी टीमिंग एग्रिमेंट हमारा हुआ हुआ है वो मिलना चाहिए प्लैनिंग को ताकि उसके मताबिक वो चीजों को प् कस्तमर की रिकॉर्म मौझूद है लेकिन अई विल कंफ़र्म दिपाइन्स नोट ओंडी फिंडिक स्थमर बट इवन फ्रॉम अधर स्टेकॉल्ड विए इस तरफ के सारे अरो अमने बुक्ता दिये यह भी अमने बुक्ता दिया यह भी बुक्ता दिया अब हमारा एक आरो नी नीचे जाराय। और यह ये दो लाइने इसे निकल रही है उसमें दो नहींवेज है यह कहा जा रहा हुँ हाँ एक ऐरौ ये भी जा हुशनिय पहली बात ओर दो नीचे क्या जा रहा यह नीचे क्या जा रहा है प्रॉणिंग के दौरान जो 24 प्रोसस हैं, वो जो भी काम करेंगे, उससे कुछ डॉक्मेंट्स त्यार होंगे, वो डॉक्मेंट्स आर्काइव में जमा कराने हैं, एक बात तो यह हो, दूसरी इंपॉर्टन बात यह है, प्लैनिंग में जो 24 प्रोसस जो भी कुछ करेंगे, उससे एक मेरेट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वें था Canren ge gkyushen हो रही है तो भी हर प्रॉंस को पता होना चाहिए प्लbits ग्यातास हूं हो मॉनटरिंग और कंट्रोल हो रहा है तो भी हर प्रॉंस को पता होना चाहिए कि प्लाइन क्या था और क्लोजिंग के वक्त भी हम इंशोर करें कि которой प्लैन में था वो सब हो गया है तो यह इसकी इंप्रोटन्स है और यह एक ही लाइन जो यह इदर से निकल रही है आप देखते हैं यह यह वोनुटरिंग और कंट्रोल में अगर इसको मैं इदर नीचे की तरफ लेजिए यह एक्जिक्विशन की तरफ और अगर मैं और नीच प्रॉसस को जा रही है तो इसका मतलब यह हुआ कि जिस तरह और्गनेज़ेशनल प्रॉसस एसेट्स और एंटरफाइज इंवार्मेंटर ट्रेक्टर सौरी प्रॉससस को ही इंपुट होते हैं इस तरह प्रॉजेक्ट मैनेजमेंट ट्रैंस बनने के बाद वाली सारी सरफ जा रहा है एक्जिक्यूशन को इसके उपर दिखा हुए है मेक आर बाइडिसियन और साथ लिखा है सोर्स सेलेक्शन क्रैटेरिया यह असल में वह दुकान है जहां से यह प्रॉक्यूर्मेंट डाकुमेंट बनके आए हैं जिसको हमने उपर बेह जा है ताके वह इंट तो जो करने वाले कामों में से कुछ काम ऐसे होंगे जो हम खुद कर सकते हैं कुछ काम ऐसे होंगे जो हम खुद नहीं कर सकते हैं ना करने की तीन वद्वाद हो सकती हैं या तो काम हमें करना आता ना हो मतलब वियर नौट कैदिबल तो डूट वी डोंट हैव दापिलिटी to do that job तो हम कहते हैं अच्छा फिर किसी को हायर कर लेते हैं किसी को outsource कर देते हैं contract देते हैं कोई बंदा जो इसका माहर हो वो ये काम कर दे दूसरा scenario होता है कि capable तो हम होते हैं काम तो हम कर सकते हैं लेकिन हमारे इतनी capacity नहीं है मिसाल के तोर पे हम एक construction फार्म है और एक computer room बनाना है हमारे पास लोग है का IT वाले computer software engineer जे वो लोग हैं हमारे पास लेकिन वो उतना ही उतनी ही लोग हैं जो हमारे काम के लिए कापी हैं अगर एक project में अच्छा खासा कोई dimension IT का आ जाता है तो करतो हम आता तो है हमारे बंदों को काम करना लेकिन वो काम इतना बड़ा है मुझे तो उससे चार गुना जादा बंदे चाहिए तो ये वो handle नहीं कर पाएंगे इनकी capacity नहीं अगर आपकी capacity नहों तब भी हम फैसला करते हैं कि ये काम बाहर से करवा लेना चाहिए किसी की services हायर करने किसी को contract दे दे और तीसरा scenario इसमें ये होता है कि हो सकता है capability भी हो हमारे पास और capacity भी हो लेकिन काम बड़ा रिस्की है बहुत sensitive काम है गलती होने का बहुत ज़्यादा चांस है और अगर गलती बराबर भी हो गई बहुत बड़ा नुक्सान हो जाएगा तो हम ऐसा रिस्क लेना पसंद ही नहीं करते हम कहते हैं जो रिस्क के माहिरीन है वो जाने और उनका काम तो मैं ये किसी और के कंदे पर बंदू रखके चलाना चाहता हूँ इसलिए मैं किसी को हायर करूँगा किसी contractor को और उसे कहूँगा कि यार आप हमारे लिए ये काम करते हैं वो कहेगा सर ये तो बड़ा रिस्की काम है मैं तो ज़्यादा पैसे लोगा आप कहेंगे अच्छा ठीक है तुम लिलो मतलब जैसे आप insurance का premium बरते हैं इस तरह आप ऐसे सब contractor को थोड़ा ज़्यादा पे करते हैं लेकिन जाद रहे कि अगर insurance के case में आपकी वफात हो जाए तो उनको handsome amount आपकी family को पे करनी पड़ती है इतनी तो आपने उनको पे नहीं की हुई exactly contractor का भी यही है कि उसने पैसे थोड़े ज़्यादा ली हैं लेकिन अगर वो risk अकर हो गया और को नुक्सान हुआ तो उसका baby है वो जाने और उसका काम मैं तो उसको premium दे रहा हूँ मैं अब वो booking तो risk transfer करने का यह जरीया बनता है तो यह वो तीन situation है खैर अब जब हम अपने review करते हैं planning में बैठके कि कौन से काम हमने खुद करने हैं कौन से नहीं करने इस decision को इस process को इसको कहते हैं make our by analysis जिसके नतीजे में make our by decision निकलता है जिससे पता चलता है कि कौन कौन से का काम हमने खुद नहीं करने और तिर वो काम जो हमने नहीं करने और बाहर से करवाने हैं उनके लिए हम बकाइदा हमारी procurement policy होगा कुछ तरिकाकार होगा उसके तहत हम उसका source selection criteria develop करते हैं कि जनाब जो लोग बिड करेंगे उनके कितने number होंगे कैसे उनको चेक किया जाएगा क कैसे selection होगी कैसे contract reward होगा यह फूरा source selection criteria establish किया जाता है जो कि हम procurement की policy वगरा में से निकाल और procurement के documents बनाए जाते हैं जिसके अंदर RFP, RFI, extension of interest वगरा और वही documents हमने उपर बेज यह यह उपर जो जा रहे हैं planning से हमने उपर बेज यह ताके जो initiation वाला है वह वह वहां stakeholder identify करने में उसको मदद मिले यह कहानी खतम हो गई अब हम आ जाते हैं execution के उपर planning की हद तक कोई question कोई doubt कोई question planning के हद तक planning के सारे arrow cover हो गया है या कोई रह गया है क्यों जी मैं कोई arrow नहीं छोड़ूंगा और यह जो बाते मैं आपको बता रहा हूं यह इतनी important है कि 49 processes आपको समझ दीजिए कि उनकी बन्याद बन गी अब आपको मुश्किल नहीं होगी उन 49 processes को समझ रहेंगी और आपको ज्यादा दर्धे नहीं लगाने पड़ेंगे हर रोचिस में लिका हुएегодई इंटर्प्रायशंगे ज़ूरता अपर लगाचे मेरे होते अगर यहां तक कोई question नहीं है तो execution को क्या मिला जो कुछ आपने project documents में जमा करवाया हुआ है execution is at liberty to pick up any document and use it एक बाद दूसरा हमें project management plan मिला हुआ है लाज़ी बात है execution के हर process में इस्तमाल होगा वो इसके लावा हमें planning process group से maker by decision और source selection criteria मिला हुआ है ये भी ठीक हो गया और resource calendar भी हमें मिला हुआ है इसके इलावा और क्या है अब यह एक एरो यह वाला देखिए कहां से आ रहा है यह आ रहा है जनावेरी वह एक organization से और आल्सों इंपुट इंटू execution यह रोगया यह रोगया यह रोगया यह रोगया अब यह यह वाले रह गया हमारे पहले हम यह इसको देख लेते हैं seller के सा कर रहे हमने बिड़ मांगी उसने पर्पोजल दे दी पर्पोजल हमने वैलुएट की फर्स करें इसको सेलेक्ट कर लिया हमने इसको कॉंट्रेक्ट कर दिया यह वो प्रॉसेस है selection आफ दी बिड़र तो इस से हमें execution में execution के दोरान जब जब जहां जहां किसी कॉंट्रेक्ट को देने की दूरत है सिर्फ उसी वकित जिस इन टाइम वी दे बैड़ दी आब लिकॉंट्रेक्टम प्लेंग में नहीं देगे बैट जा जाते हैं देन करते हुं पर्ट्रेक्ट लिया कैसे जाहगा लेकिं असल प्रॉसेस कांट्रेक्ट देने का उस वक्त शुरू होता है वो शुरू होने जून में तो मैं अभी से कॉंट्रेक्टर हायर नहीं करके बैठते हूंगा डॉकुमेंट सारे बनाए हुए मैंने प्रक्यूर्मेंट के सारे डॉकुमेंट त्यार है सारे कॉंट्रेक्स के लिए सारे डॉकुमेंट्स मैंने पहले से त्यार करके रिकेए EOI बनाईयार, RFP बनाया हुए सब कुछ बना के त्यार करके लगा हुए लेकिन, अगर जून में वो कॉंट्रेक्ट देना है और मुझे पता है कि कांट्रेक्ट एवार्ड करने का प्रॉसेस जो पूरा है वो दो मीने लेता है तो मैं एपरिल के एंड तक अख़बार में इस्तियार दे दूँ ताके दो मीने के अंदर वो सेलेक्ट हो जाए और जून में आके वो काम चुरू कर दे इसको कहते हैं एक्जिक्यूशन के अंदर ये एक्चल हाइरिंग हो रही होती है आई होप ये पॉइंट भी आपको समझ आ गया होगा अब जनाब आगे आजएं आगे हमारा एक एरो जा रहा है मॉन्टरिंग इन कंट्रोल को और एक वापस आ रहा है मॉन्टरिंग कंट्रोल से एक्जिक्यूशन के अंदर ये आखरी दो एरो हैं जो हमारे इंट्रेक्शन समझना है और ये बड़ा इंपॉर्टन है होता कि है मैं सिर्फ पहले उनको डिफाइन करता हूँ जो जा रहे हैं जब एक्जी क्यूशन में प्लैन के मताबिक काम होगा तो को डिलिवरेबल तो बनेगा अच्छा बने गल्द बने बनेगा तो डिलिवरेबल जो है वह भेजा जाएगा मॉन्टरिंग इन कंट्रोल को ताकि व उसको चेक कर लें उसके इलावा अगर काम करने के दोरान हमें लगे के प्लैनिंग में कोई फ्लाव है और ये ऐसा नहीं हो सकता तो फिर हम चेंज रिक्वेस्ट करने के भी मचाद हैं हम मॉनिटरिंग और कंट्रोल को बेजेंगे कि जनाब हमारे ख्याल में ये काम ऐसे होना चाहिए और ये अ एमर्जंट नेचर की होती है लेकिन चेंज रिक्वेस्ट का खाली वाहिद जरिया एग्जेक्यूशन नहीं है मॉनिटरिंग और कंट्रोल में जब डेटा आता है तो बहुत से अनेलिसिस किये जाते हैं जिसके नतीगे में बहुत सारी चेंज रिक्वेस्ट जनरेट होने क चांस होता है लेकिन यह जो है यह बिल्कुल क्लासिकली एग्जेक्यूशन काम करने के दुरान मुझे किसी प्लैनिंग के फ्लॉ का पता चला तो मैंने फॉरंग चेंज रिक्वेस्ट मूव कर दी तो यह चेंज रिक्वेस्ट एग्जेक्यूशन से एग्जेक्यूशन से म लगी है बता जले आम बजार से खरीद के पेटी अपने डिलिवर करा दिया ऐसा नहीं होना चाहिए आप जो पेटी डिलिवर करा रहे हैं जो है आम डिलिवर कर रहे हैं उनको उनका काम भी पता है कि कैसे हुआ है तो वर्क की परफॉर्मंस का डेटा जो है एक्जीक्यूशन कर रहे हैं इसका डेटा क्रंच कर रहे हैं तो यह जो वर्क परफॉर्मंस डेटा है यह उस अनेलेसिस की बुनियाद बनेगा इसके इलावा यह जो हमने बिडर सेलेक्ट कर लिया था देकेदारी के लिए अब वो उसके उपर नदर भी तो रखनी है कॉंट्रेक्ट रसाइ अच्छा जी यह तो जो चीज़ें जो हमने भेज दी अब आ जाईए आप मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल के उपर शुरू से उपर से देखना शुरू कीजिए पहला एरो जो इसमें आ रहा है वह है और दूसरा एरो जो आ रहा है वह प्रॉजेक्ट वनिप्लैन इसमेंदर टूवे एरो है कि यह उन किसी भी डाकुमेंट को उठा सकता है उसको अमेंड करके वापिस रखता है यह उसे इस्तमाल कर सकता है यह हो गया यह वाला एरो अब आखरी एक ही एरो है जो इसके अंदर जा रहा है वो यह था एग्जिकूशन वाला जिसके अंदर इंटीग्रेशन के दो प्रोसेस हैं एक का काम है मॉनिटर एंड कंट्रोल प्रोजेक्ट वर्क करना मतब यह इंचार्ज है अनेलिसिस का और दूसरा है कि छारी चेंज रिक्वेस्टों को हंडल करना यह चेंज का कंट्रोल इसके पास है यह दो अलग अलग प्रोसेस हैं ठीक है एक है मॉनिटर एंड कंट्रोल प्रोजेक्ट वर्क और दूसरा है परफॉर्म इंटिग्रेटीड चेंज पर यह दो यह दो हैड़ हैं इस पूरे प्रोसेस के बाकि रहे गए 10 प्रोसेस का तालुक 10 नौलेज अरियास के साथ है बाकि बाकि नौर रहे गे ना उनके साथ है राइट और हमें ये भी पता है कि हर नौलेज एरिया का कम अज़ कम एक प्रॉसस पर मौझूद है तो ये दस प्रॉसस है तो इसका मतलब नौ प्रॉसस जो है नौ जो इसमें से प्रॉसस है वो एक एक नौलेज एरिया से आएं एक ऐसा है जिससे दो चीज़ें आ रह से एक है बेलीडेट स्कोब और एक है कंट्रोल स्कोब अच्छा यहां मैं एक बात क्लियर कर दूं कि हमें डिलिवरेबल भी रिसीव हुआ है जो चेक करना है और हमें इसको एनलाइज करना डिलिबरेबल को जो प्रोसेस टच कर सकती है इन 12 में से वह रेखि वह सरी सबसे पहले क्वालिटी कंट्रोल होता है अगर क्वालिटी कंट्रोलर पास हो जाए तो हम कहते हैं वेरिफाइट वेरिफाइड डिलिखола रूच के यह quality वे ठीक है उसके बाद उसकी user acceptance testing होती है पहली inspection quality control है उससे वो जब verify हो जाता है तो फिर वो पेश किया जाता है user acceptance के लिए वो है जी उसका नाम होता है स्कोप स्कोप प्रॉडक्ट का स्कोप जो है प्रॉडक्ट का स्कोप कि इसमें क्या-क्या फिक्टर होने चाहिए क्या कि वो चीज़े पूरी हैं के नहीं है उसकी user acceptance होती है अगर वो वो टेस्ट पास हो जाए तो हम कहते हैं कि यह यह accepted हो गया अब कस्टमर को पकड़ा दें वे बेशका तो यह कहके वह चीज़ विजवा देता है क्लोजिंग को और क्लोजिंग उसे कस्टमर के वाले कर देगा बाकी जो process है मतलब मैंने का deliverable से यह दो ही चीज़ें डील करें quality control और scope validation ठीक है जी बाकी रह गही है जितनी भी process है वो मुख्लिप किसम के control है जो के बुनियादी तोर पे analysis का का काम करते हैं जो work performance data आता है उन सब को मिलता है बलके 12 के 12 process जो इसके अंदर है सब को work performance data मिलता ह है और सब उसको अपने अपने हिसाब से उसको चांटते हैं और देखते हैं कि हमारे का अगर से के scope का control है तो scope के साफ़ से देखेगा schedule का control schedule के साफ़ से analyze करेगा risk वहला risk के साफ़ से करेगा procurement प्रक्यूर्मेंट से करेगा तो वह जो work performance data उसको सब अपनी अपने अपने अप information होता है उसको हम कहते हैं work performance information होती है हर control से और जो का monitor and control उसको भेज दी जाती है work performance information मतलब execution से work performance data आया सारे controls ने उसको पर बैठके crunch के और सबने अपनी अपनी work performance information यह सारी work performance जो है जो है जो के चली गई monitor and control project वर्क जो के integration का process था उसका काम था इनको यूनिफाय करें और consolidate करके क्या बनाए work performance report work performance report बनती है इनकी consolidation के लिए तो जनाब work performance report यह मैंने आपको क्या बताया work execution से controls ने उसको work performance information में convert किया और यह work performance ने एकट की होके monitor control project वर्क के पास जाके आके assemble हो गई इन work performance report यह एक जर्नी था यह डैटे का जर्नी था इसके साथ आचा कुछ हुआ और deliverable के जर्नी में आपको पहले बता चुका हूं पहले quality control के बास जाएगा वहां से verify होगा फिर user acceptance के लिए स्कोप के बास जाएगा और वहां से accepted deliverable की शुरत में और अगर कोई गड़बड हुई तो चेंज रिक्वेस्ट तो जा रही है न तो चेंज रिक्वेस्ट का अबाजान भी बैठा हुआ है इंटीग्रेशन में उसे कहते हैं कि परफॉर्म इंटीग्रेटेट चेंज होनी चाहिए चेंज रिक्वेस्ट कैन बी लॉच्ट बाइणी एनी एनी कंट्रोल प्रषुस्ट यां कंट्रोल में हर जगा से निकल सकती है चेंज रिक्वेस्टे जहां से मरजी ऑनने जे überzeug वह या helping गर्रा में जैसे सारी work performance information लिए जाके land कहां करती थी वर्क अपना मॉनिटरेंड प्रोजेक्ट बरके बाद इसी तरह सारी चेंज रिक्वेस्ट यहां करती एं पर्फॉर्म इंटीग्रेटिटेज चेंज कंट्रोल के पास और यही दो प्रोसस्ट है जो integration के हैं एक चीफ एनलिस्ट है और एक चीफ रोलर रहें तो परफॉर्म इंटिक्राइट्ट चेंज कंट्रोल जो है उसके पाफ सारी चेंज रिक्वेस्टं आती है और वो उनका फैसला देता है कि कौन सी चेंज रिक्वेस्ट अप्रूब्ट है कौन फी नहीं है इसको प्रैंड कर या को क्या करें जो भी सब्सक्राइब जो जो चेंज रिक्वेस्टें अप्रूव हो जाती है उनको वापस एक्जिक्यूशन को बेजा जाता है कि भाई जान यह यह चेंजिस अप्रूव कर दी गही है इसकी रोचनी में अपना प्लैन अमेंड करो और आएंदा के अब के बाद जो काम होगा इस नए स्केजूल नए प्रॉजेक्ट में प्लैन के मताबिक होना है यह आ रही है जी एप्रूवट चेंज रिक्वेट वापस तर क्वालिटी कंट्रोल मेईर्मेंट्स हैं वो भी वापस जा रही है जो हमने क्वालिटी कंट्रोल किया उसमें मुख्तिफ जो हमने मेईर्मेंट्स ली थी वह मेईर्मेंट्स इंडिकेटिव हैं किस बात की कि गलती का हो रही है जूते बनाने का पता चलता है जूते का सोल ठीक नहीं लग रहा और इसका मतलब है कि मुझे इसको ठीक करने एक्शीकशन में जो क्वाल्टी प्टा वाला बैठा हुए प्रिसे को देख रहा है जितनी कोशिश कर सकता है उसको करने की वो करे जा रहे हैं लेकिन जब क्वालिटी कंट्रोल मेयर्मेंट्स होती है और उनका डेटा उसको भेज दिया जाता है मैनेज क्वालिटी को तो उसको तो आँखे लग जाती है अंदा होता है पहले वो उसको समझ नहीं आ रही होती क्या चीज़ इंपरूब करूँ अब उसको पता चलिया ओखो मिस्टेक यहां पर आ रही है वो किता अच्छा इसका प्रोसेस देखो मुझे चेक रहा हो सोल कहां लगता है सोल जहां लगता है उस मशीन को चेक करो उसके अंदर ग्लू ठीक लगी यह नहीं लगी तो मतलब अल्टिमेटली यूविल इसका मतलब है कि अब क्वालिटी कंट्रोल में गलतियां काम आएंगी और चीज़ देतर हो गई कामल भी हो गया और तीसरी चीज़ जो है वो जो वर्क परफॉर्मंस रिपोर्ट हमने बनाई थी वह एक दो जगा पे इस्तमाल होती है मिसाल के तोर पे जो हमारा हुमन डिस इंडिविजल ने तो काम किया और हम अब इसको इंडिविजल के हसाफ से नहीं देख रहे हम उसे देख रहे हैं काम के हसाफ से अब जो काम अच्छा हुआ या बुरा हुआ यह खबर जाएगी वर्क परफॉर्ट की सुरत में एग्जिक्विशन को वापिस और जो बंदा टीम को मैनेज कर रहा था वो देखेगा अच्छा यह काम खराब हुआ है कौन लोग कर रहे थे यह काम किसका कसूर है तो उस बंदे से डील करना उसको सजा जजा देना उसकी रिपोर्ट लिखना इस इस इन लाइट आप दवर्क परफॉर्मेंस रिपोर्ट और अधिस दन fta वन टीलिंग है अपने बंदे के साथ तो क्योंकि जो बंदे आते हैं वो एग्जिकुशन के दौरान ही आते और एग्जिकुशन के दौरान ही पारे होके अपने घर चले जाते हैं इस लिए मॉन्ट्रिग अंक्रोलम्स से इंट्रफियर नहीं करते हैं ऐट यह ब्र्क र् अल्टीमेटल एक वकद आता है जब no more change request quality control measurement भी सब पास होगी no problem work performance report भी ठीक होगी कोई मस्ता नहीं है तो यह पीछे जाने का रास्ता जो ही बंद होता है आगे जाने का रास्ता खुल जाता है तो यह यहां पर हम review करते हैं यह अपने सारा कुछ जो deliverable और सब कुछ है यह बेज़ लेते हैं closing को closing उसको review करता है और देखता है सारे document पूरे हैं कोई काफ़ी कारवाई नहीं रह गई कोई और असाब किताब जो administrative requirements हैं प्रोजेक्ट को close करने की उनको ensure करता है और उसके बाद जो deliverable है वो customer के हवाले कर देखता है final product की तुरत में और जो भी इस पूरे project से assets create हुए हैं को documents हैं को files हैं को physical assets हैं वह वापस organization को जमातरा देखता है यह है जी total कहानी अगर आपको यह कहानी समझ आ गई तो समझ लीजिए कि project management समझ आ गई आप 49 processes समझना आपके लिए कत अन दिक्कत नहीं होगी क्यों जी किसी हद तक यह बाते मेरी समझ आई हैं आप लोगों को कि नहीं आई है question जी जनाब मरजी आपकी मतलब मैंने तो अप्मी तरफ से कोशिश पूरी कर दिया और इस वाज इंपॉर्टन अगर इसको आप वीडियो भी हो तो बाद में वीडियो भी आप इसकी देखिएगा सुनिएगा आपको दिखाने दीजिए एक एक डबा खोल के इनके अंदर क्या क्या है बाते वही है जो मैं आप से कर चुका हूं लेकिन आप डबा जब खुलेगा तो आपको सामने इनिसियेशन प्रॉसेस ग्रॉप याद रखिएगा हर प्रॉसेस ग्रॉप में एक या एक से ज़्यादा नॉलिज एरिया हो सकते हैं लेकिन एक नॉलिज एरिया ऐसा है जो हर सुरत में हर प्रॉसेस ग्रॉप में रहता ही रहता है और वो है इंटीग्रेशन का क्योंकि integration आपने शुरू में देखा था कि पांचो प्रोसेस ग्रूप में जो वाहिद एक knowledge area जो सब जगों पे present है पांचों में present है वो integration तो इसका मतलब है integration के process या processes पांचो प्रोसेस ग्रूप में ज़रूर होंगे और इसके इलावा और कोई ऐसा knowledge area नहीं है जिसके सब जग integration इस अपेरेंड प्रोसेस अफजल है बाकी नौ प्रोसेस से जो सोरी बाकी नौ नौलेज अरिया से यह उनका अबू जान है यह उनका मतलब कमांडर है तो integration जो है वह इन सब को कंट्रोल करता है इन सब की effort को integrate करते हैं इसका मतलब है बाकी सारे इसके subordinate हैं यही बात हर process group क के अंदर आपको दिखाएगा इस round circle जो बना हुए है गोल बना हुए यह शो कर रहा है कि integration के गिरते से circle लगा दिया उसने का जी यह तो इन कंट्रोल है तो पेरेंड प्रोसेस यह इंटीक्रेशन का कौन सब प्रोसेस होता है इनिसेशन के अंदर वह होता है develop project charter तो यहां प जा जाता है all that question answer होते हैं सब कुछ होता है तो यह this is happening here और जो sponsor उदर से एंटर इनिसेशन प्रोसेस ग्रूप के अंदर क्या लेकिया आया था अपने साथ यह तो बता दें sponsor अपने साथ कौन से documents लेकिया आया था क्या क्या चीज़ें इंपुट लेकिया आया था कि जी वजात है कि sponsor जब इनिसेशन में दाखिल हुआ तो उसके बगल में कौन सी फाइलें दभी हुई थी जिनकी रोशनी में उसने चार्टर बनाना था है गुस्मान निलोफर मुहमद अमेर खान यहर कोई तो जवाब दे दें वहीं मुझे चौहाल पूछ रहूं आप लोगों से अब्दॉल्ला साब चुबा नहीं जवाब देना किसी ने चलने जी आपकी मर्दी है बिजनस डॉकुमेंट्स हैं जिन में दो चीज़ें थी बिजनस केस और बेनिफिट मैनेजमेंट प्रैन और दूसरे एग्रिमेंट्स थे जिनके अंदर कॉंट्रेक्ट भी हो सकता है है और भी किसी किसम का मो यू या कोई और अंडर्स्टेंडिंग हो जब यह काम हो गया तो उसके बाद प्रोजेक्ट मैनेजर इंडिपेंट्ली पहला काम जो करेगा वह स्टेकोल्डर को अदेंटिफाई करना अभी उसने कतन कोई प्लैनिंग नहीं करनी को और कुछ नहीं करना में में और वहां में होगी यह है जी इनिस्यर्श इवार प्लैनिंग में आते हैं तो आप यहां देखिए कि 24 प्रोसस हैं गिन पर चार प्रोसिस कोप के हैं 53 वैसेwriter कमंच ध moments नो और दर्म्यान में है integration का नाम है उसका डिवलप project management plan इन सारे चीज़ों का मंबा जो है वो project management plan है कि सारी effort जब इकटी होगी तो project management plan में चली जाएगी और बाकी सारे उससे interact कर रहे हैं तो सबसे पहले जो चीज़ बनना शुरू होती है वो project management plan बनना चुछ होता है planning लेकिन वो यह तब पहुंचता है जब सारे काम मुकमल हो जाते हैं मतलब project management plan remains incomplete जब तक सारी चीज़ा मुकमल नहीं हो जाती और project management plan का पुरा पेट नहीं वरता तब तक वो complete नहीं होता तो the first document which starts getting started being developed is this project management plan and by the end of project management planning planning process group यह complete होता है कि ओके और जिस शकल में भी होता है during during this कि मैंने आपको यह तो बताया था कि project management plan will be input to every process of execution every process of monitoring and control and every process of control अब मैं आपको एक और बात कहने लगा हूं it is also input to every process of planning सिर्फ अपने सिवा अपने आपके सिवा project management plan जिस शकल में भी है बाकी तमाम processes को मिलेगा और वो फिर उसकी रोशनी में अपना काम करेंगे और जो कुछ बनाएंगे वो फिर management plan के अंदर जाएगा तो यह iterative है एक चीज़ के project management plan उनको input में भी मिल रहा है और वो जो कुछ बना रहे हैं वो भी project management plan के अंदर जा रहे हैं और इस तरह वो enrich होता जाता है और वो मुकमल होता जबता है एक बात यह होगा scope scope में आप देखते हैं चार processes है प्रहले scope का management plan बनता है फिर requirements collect होती है फिर scope define होता है scope define होने का मतलब है scope statement बनना यह वह पहली यह वह जगह है जहां सबसे मुफसिल scope बनाया जाता है मुझे पता है बहुत confusion होती है लोगों को लोग कहते हैं जी वह तो charter में होता है scope वो तो business case में होता है होता है एगरी लेकिन सबसे ज्यादा मुफसिल हालत में जो scope बनता है प्रोजेक्ट के लिए वो यह है define scope के लिए इसकी बनियाद पर प्रोजेक्ट डिजाइन होता है तफसीर में तो scope जब define हो जाता है तो scope statement बन जाती है और उसके बाद पिर हम आखरी काम जो कर करते हैं planning का वो है उसका breakdown करना मतलब उसको work packages में तोड़ते हैं यहां तक काम हुआ होगा तो बाकी knowledge areas काम शुरू कर सकते हैं जब तक scope यहां तक नहीं पहुंचता है तब तक बाकी कोई भी knowledge area काम शुरू नहीं कर सकते हैं अगर कोई करना भी चाहे तो वह सही काम नहीं कर पाएगा क्योंकि activities एक्जिस्टी नहीं करती होंगी और activities कहां बननी है यह जो schedule है इसके अंदर यह है जिए डिफाइन एक्टिविटी पहले स्केजूल में में पैन बनेगा फिर डिफाइन एक्टिविटी होंगी sequence activity estimate activity and then develop schedule यहां के एंचार्ड बन जाएगा cost में इसी तरह cost management plan estimate लगेगा cost का फिर उसका budget determine हो जाएगा इस तरीके से यह बाखी कुछ चीज़ेंसी हैं जिनका सिर्फ management plan ही बन रहे है quality management plan resource management plan यहां resource estimate भी हो रहे हैं communication plan बन रहे है stakeholder management plan बन रहे है रिस्क management plan बन रहे हैं लेकिन रिस्क के अंदर फिर आप रिस्कों को identify भी करते हैं qualify करते हैं quantify करते हैं responses बनाते हैं तो यह सब कुछ तो यह सब चीज़ेंसंबल होती हैं जाके project plan plan के अंदर और इन सारों में से executable form जो चीज़ है जिसको अमल करना है जिसके उपर execution में जाकर executable वो है scope time और cost की हत्मी शकल उस हत्मी शकल को हम कहते हैं baseline scope की baseline होती है schedule की baseline होती है cost की baseline हमेशा बनती है planning के आखरी process तीन ही baseline है वो जो तीन project objective थे न scope time और cost उनकी सिर्फ baseline बनती है scope की baseline create wbs के वकत बन जाती है schedule की baseline develop schedule के वकत बन जाती है और cost की baseline determine budget के वकत बन जाती है यह तीन baseline है जाके project management का हिसा बन जाती है project plan का और उनको वही integration वाला ही execute करता है इनको अलग से execute करने की जरूरत नहीं हो लेकिन बाकी जतनी चीज़ें हैं वो जो plan होगा वो plan होंगी और वो अपना असर डालेंगी उनकी baseline क्यों नहीं हो रही क्योंकि असल में वो तमाम चीज़ें जो कुछ भी करेंगी उसका असर या तो scope पर पढ़ेगा या time पर पढ़ेगा या cost पर पढ़ेगा तो आखर में हमारा scope schedule और cost finalize होगी जब cost की इन तीनों की baseline हो जाएंगी तब जाके project management plan पर अमल पैरा होना प्रॉजेक्ट management plan में describe करूंगा आगे एक जाके लेकि प्रॉजेक्ट में प्लैन में आपने जो बेस लैने बनाएंगी वो तीन बेस लैने दर असल एक्जिक्यूटेबल चीज़ है schedule schedule बना हुआ है गैन चार्ड है उसके मताबिक काम करें कास्ट में लिखा हुआ है कब कितना पैसा किस चीज़ के उपर लगाने उसके मताबिक काम करें तो यह काम करवाना जैनेक्ट एंड मैनेज प्रॉजेक्ट वरक का काम है और मीनवाइल अगर कोई नहीं नॉलिज जिनरेशन होती है लेसंग लेंड या को अशी एक प्रॉजेक्ट नॉलिज को यह भी इंटिग्रेशन का एक अमल है और यह मैंने आपको पहले बता दिया मैनेज क्वालिटी क्वालिटी इस्यूरंस कर रहा है रिसोर्स को एक्वाइर कर रहा है पिर टीमों अर हेला मैंनेज हो रही है करांगु दीपलैन प्रॉक्रिमेट मैंनेजबन है आखर्डिंटी प्लैन रिस्क रिस्पंस्स इंप्लिमेंट हो रही है आकॉर्ड़िंग तुझी प्लैन और की हम सबसस्क्राइब टॉपर शेजंब लूह और प्लैना दियो कि ठेक्श को को केAK सब्सक्राइब ऑब करें चले जाएं तो अगेन मोनिटरिंग कंट्रोल एंटी ग्रेशन के दूप्र रस है मौनिटरिंग प्रक्रोच के चीफ एनलिस्ट पर्फॉर्म इंटीराज़टर चेंट्रोल चीफ कंट्रोलर अप क्या हौआ अगर मैं डिलिवरेवल के हसाब से देखँ तो वह दो जुगों पे जता है न था यह कुलिटी कंट्रॉल के पास और यह कुलिटी कंट्रोल के वरिफाई होने के बाद जाता है वैलिजे gi Tech कहोप के पाद है या तो यह दोनों इस्पेक्शन हैं उसे पकड़ लेंगी और या फिर वो निकल जाएगा इस यह दो चीज़े हैं जो डिलिवरेबल के इसके इलावा बाकी सारी प्रॉसेस दस प्रॉसेस जो इन दो के इलावा है यह पेड़ों को गिरने वाला हमल है एनलेसिस का काम है तो आफ देम कंड़क्ट दी अनलेसिस ओल अफ देम कंवर्टेट तो वर्क परफॉर्मस इंफॉर्मेशन और व्लेशन जो उसको कंसॉलिडेट करके वर्क परफॉर्मस रिपोर्ट वना जए इसके इलावा जितने कंट्रोल हैं वह अपने अनलेसिस के नतीजे में अगर अपन कोई तबदीली रिक्वाइड है तो दे आ उनको मजाज हैं चेंज रिक्वेस्ट मूव करने के और चेंज रिक्वेस्ट हैं कहीं से लोप से चीज़ें देख रहे हैं तो उसको बिक्विक्चर नदर आ रहे हैं वह वो देखेंगे यह भी चाहिए वह चेंज रिक्वेस्ट भी मूव कर सकता है लेकिन चेंज रिक्वेस्ट में भले एग्जिक्वेश्ट से आएं बले मॉनिटर और कंट्रोर प्रजेक्ट वर् और उसके बाद आपका आखरी प्रॉसस है क्लोजिंग का प्रॉसस एक ही है एक ही प्रॉसस ग्रॉप में एक ही प्रॉसस और इसका मतलब है कि उन तमाम चीज़ों को वो जो कुछ हो चुकी है उनका पेपल ट्राइल करता है पेपल रिव्यू करता है इंशूर करता है कि सार तो किसी की पेमिंट तो कर नहीं नहीं रह गई जब ये सब चीज़ें तो फिर वो 從 किस्टमर के ही हवाले करता हैं और मिघा कि चीज़े बची लीएं प्रोजेक्ट्स से क्राध क्व का और घर जा रहें तो जहां कुछ शुट मी सब कुछ था उसको अगर आप पढ़ें तो यह अग्री तीचार स्लाइडों को देख लीजेगा यह प्रॉजेक्ट को बता रहे है इसके अंदर विब्स डेटा वर्क परॉर्ड को डिफाइन किया है और इस डियाग्राम में यहारी जो मैंने आपको बताई थी कि जनाब जब होता है तो वर्क में निकलता है प्रोम करते हैं फिर उसके ढूरॉट कर देते हैं वह इंफो में कलेक्ट होके जाती पाइचल गर तो इस ए इंड ओफ दा इंत्रोड़क्टरी पार्ट जो प्रॉड्टर अगली क्लास से जो चीज हम शुरू करेंगे अगर रोगी प्रॉजक्ट इंटीग्रेशन का चप्टर चप्टर नमबर फॉर प्यम्ब यह चप्टर नमबर फॉर मैं चाला अगली क्लास शूप करें जी जना भी हो गया है अगर है तो बताइए इसकी स्लाइड्स काइंड ली शेयर कर दें यह वाली मेरे पास नहीं है यह आप में वाटसप पे फिर लिंग देगा उदर से हम ले लेंगे यह क्यों नहीं है आपके पास आपको पूरा फोल्डर दिया हुए मैंने उ इस चैप्टर की वो खुल नहीं रहा पावर पॉइंट प्रेसेंटेशन खुलती है तो वो रिपेयर का उप्शन आजाता है जब रिपेयर पर क्लिक करती हो तो उसके बाद जैवो चलती है तो आप काइंडली दुबारा से प्रिप्टी तो आप काइंड लोगों ने सुना वाकिए सुना और समझा तो बेरा खैल है कि बहुत क्लियर है जिसे अगर आप नहीं सुनेंगे तो लाज़ी वाद समझ नहीं है लेकिन अगर आप गोर से सुन रहे है तो सुनना काफी है और कुछ करने की जरूरत नहीं है जो बाते हम कर रहे हैं हाँ क्वेशनन से करके को डूट दूर नहीं करेंगे तो हमें क्या पता तो यह है जनाब तो इंशाला अभी फिर हम नेक्ट क्लास मारी कल होगी कल इंशाला मिलते हैं थैंक्यू वेरी मच्छ एंड टेक केर खुदा आफूश्यू